हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम बात करेंगे एक नई स्कीम के बारे में जिसको आप लोगों के Social Welfare Dept के एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन एक्सपेक्टेड हैं। क्या क्या चीज़ें हैं सारी हम लोग डिस्कस करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, इससे पहले हम लोग कुछ स्कीम्स को पढ़ चुके हैं। अगर आप लोग हमारे साथ इस Complete Course में जुड़ना चाहते हैं तो आज के लिए सिर्फ कोड को जो है वापस से हम लोगों ने स्टार्ट करा है। आप लोग ये कोड यूज करेंगे इंडिया तो आपको 40% डिस्काउंट मिल जाएगा Supervisor Complete Course पे, और ये कोर्स आपको छह सौ रुपये में पूरा का पूरा जो है अवेलेबल करवा दिया जाएगा, जिसमें आपको वीडियो लेक्चर्स के साथ साथ पीडीएफ नोट्स, टेस्ट, हर एक चीज़ वो मिल जाएगी जो आपको किसी भी ऑफलाइन कोचिंग में मिलने के लिए बीस से तीस हजार रुपये चार्ज किए जाते हैं। और इनफैक्ट हम लोग कोशिश करेंगे कि उससे कई गुना ज़्यादा बेटर कंटेंट आपको देने के लिए। अब बात करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले दो मिनट सिलेबस के ऊपर। इस पर एक डिटेल क्लास में लेके बहुत जल्दी आऊंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि अब हम लोग जो कंटेंट तो हम लोगों ने आपको प्रोवाइड करा है, लेकिन उसमें अब एड ऑन क्या होंगे। एड ऑन का क्या मतलब है, वो ये होगा कि अब आपको प्रैक्टिस शीट मिलेगी साथ साथ में, और साथ साथ में ही आप लोगों को जो भी अपडेटेड जो पिछले कुछ टाइम से Jkssb जो Finance Accounts Assistant या फिर जो Stock assistant के एग्जाम्स करवा चुकी है, VLW का करवा चुकी है, उसके ध्यान में रखते हुए आपके इन पांच कंपोनेंट्स में वो चेंजेस हम लोग लेके आएंगे। आपको वो अपडेट हम लोग इसमें कर देंगे। प्रैक्टिस शीट इनफैक्ट रीजनिंग की आप लोगों को मिल चुकी है कंपोनेंट की, आप लोग लेक्चर देख के उसकी MCQs लगा सकते हैं। अब इसके बाद आपको यहाँ पे Topic Tests जो है वो भी हम लोग प्रोवाइड करवा देंगे, तो आप इसको अपने अकॉर्डिंगली कर सकते हैं। कंप्यूटर के लिए आपको बता दूं जल्दी ही सब क्लासेस वापस से मैराथन बेसिस में रिवीजन क्लासेस शुरू होंगी। और अब बात करते हैं यहाँ पे स्पेशलाइजेशन का Unit 6 के ऊपर। देखो अभी तक हम लोग जो चीज़ें पढ़ चुके हैं, जिसमें सबसे पहली स्कीम थी लाडली बेटी स्कीम। इसमें हम लोगों ने पढ़ा था हाइब्रिड मॉडल किस तरीके से बनाया गया है, जिसमें चौदह साल तक आप लोगों का गवर्नमेंट जो है वो एक हज़ार रुपये देगी। गवर्नमेंट कौन सी, जे एंड के एडमिनिस्ट्रेशन। और उसके बाद हर महीने एक हज़ार जब चौदह साल तक हो जाएगा, उसके बाद सात साल के लिए जो है ये एक एफडी की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। ये हम लोगों ने पहली चीज़ पढ़ी थी। फिर हम लोगों ने पढ़ा था स्टेट मैरिज असिस्टेंट स्कीम में, जिसमें गवर्नमेंट पचास हजार रुपये जो है वो देगी, और साथ ही साथ इसमें जो दो हज़ार पच्चीस में एक क्लॉज ऐड हो जाएगा कि अठारह साल मिनिमम एज तो चाहिए ही चाहिए शादी के लिए, लेकिन उसके साथ ही क्या हो जाएगा दो हज़ार पच्चीस में कि आपका मिनिमम एट्थ पास जो है बेटी का वो होना जरूरी है, वो उस बच्ची का, ताकि वो इस पर एनरोल कर सके और किस तरीके से काम करती है हम लोगों ने डिटेल में पढ़ा था। इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था पालना स्कीम के बारे में, जिसमें हम लोगों ने पूरा डिटेल में पढ़ा था कि क्रेशेस किस तरीके से बनती हैं, ऑपरेट किस तरीके से होती हैं, किस तरीके से इस पे ध्यान रखा जाता है, किस तरीके से मीटिंग्स कंडक्ट करवाई जाती है, क्या पर्पस है, किस चीज़ों का ध्यान रखा जाता है, इसको हमने डिटेल में पढ़ा था। आंगनवाड़ी सर्विसेज भी किसी हद तक यहाँ पे कवर हो चुकी हैं। आज हम बात करेंगे Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana को लेके। देखो मैं आपको बता दूं, बहुत सारी जगहों पे आपको ये स्कीम देखने को मिलेगी और बहुत सारे लोग इस स्कीम को गलत पढ़ाएंगे। रीजन क्या है मैं आपको बताता हूं।
अब हम शुरू करेंगे क्लास को। देखो वीडियो शुरू आमतौर पे हम लोग करते हैं इंट्रोडक्शन के साथ कि स्कीम क्या है, किस तरीके से है, बट इस बार हम लोग शुरू करेंगे करंट अफेयर्स के साथ कि ये स्कीम वापस से न्यूज में इतनी ज्यादा क्यों थी। तो अब बात करेंगे पहले हम लोग उस करंट अफेयर्स के ऊपर। एक सेकेंड रुकिएगा। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, आ, ये न्यूज में इसलिए आई थी क्योंकि एक नया इनिशिएटिव लिया गया था। दौसा जो एक गांव है राजस्थान में, वहां पे ये जो न्यूज में इसलिए आई थी क्योंकि आ, एक अलग से प्रेस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की थी। जो गोद भराई की सेरेमनी होती है वहां पे क्या किया गया था, वहां पे इस स्कीम को एक तरीके से सेलिब्रेट किया जाता है। अब अगर हम बात करें, एक ट्वीट करा गया था जो जसकौर मीना है, जो कि एमपी है दौसा एरिया राजस्थान से, उन्होंने ये कहा था कि यहाँ पे गोद भराई की सेरेमनी में जितनी भी वुमेन्स है, प्रेग्नेंट वुमेन्स खासतौर पे, वो आती हैं और उन्हें पोषण किट जो है वो दी जाती है और इसको गोद भराई की सेरेमनी के दिन पे ही किया जाता है। और साथ ही साथ पे अगर बात करें तो ये कहा गया था कि साढ़े तीन लाख के करीब करीब जो वुमेन्स हैं उन्हें जो है ये स्कीम में एनरोल करवा दिया गया या उन लोगों को बेनिफिट मिला इस स्कीम से। तो यहाँ पे अब आपको एक आइडिया क्लियर हो चुका होगा कि ये जो स्कीम है ये किसके लिए लॉन्च की गई है। तो देखो हर एक स्कीम के पीछे एक ऑब्जेक्टिव रहता है। ऑब्जेक्टिव किस तरीके से रहता है, लाडली बेटी के स्कीम के अगर हम बात करें, लाडली बेटी में क्या ऑब्जेक्टिव था, तो लाडली बेटी में ये ऑब्जेक्टिव था कि जो भी आपकी आ, इंडिया की बात करें या फिर जो जे एंड के की पर्टिकुलर बात करें, जो फीमेल सेक्स रेशो है उसको किसी हद तक इम्प्रूव करने की, तो उसलिए ये स्कीम लॉन्च करी गई थी। मेन ऑब्जेक्टिव वहां पे ये था। सिस्टम में स्टेट मैरिज असिस्टेंट स्कीम में हम लोगों ने क्या देखा था, वहां पे ऑब्जेक्टिव क्या था, वहां पे ये था कि कल को कोई ये ना सोचे कि बेटी जो है वो बर्डन है हम पे, तो उसको ध्यान में रखते हुए करा गया था स्टेट मैरिज असिस्टेंट स्कीम में कि पचास हजार रुपये मिल जाएंगे जब वो होगी। और पढ़ाई के ऊपर भी पूरा जोर देने के लिए 2025 से कहा गया था कि एट्थ पास अब मैंडेटरी होगा जो भी इसमें एनरोल करना चाहता है। तीसरी चीज हम लोगों ने ऑब्जेक्टिव क्या देखा था, जो हम लोगों ने स्कीम पढ़ी थी पालना, इसमें हम लोगों ने देखा था जो मिशन शक्ति लॉन्च किया गया है, एक था संभाल और एक था आपका समर्थ्य। उसका जो समर्थ्य स्कीम के तहत यानी कि जो वुमेन एम्पावरमेंट को ध्यान में रखते हुए, या फिर मेन ऑब्जेक्टिव था वुमेन एम्पावरमेंट का कि वो जो मेन चाइल्ड केयर है उसको उन्हें पालना या फिर कैशिस में छोड़ के वो अपने काम पे जा सकें, तो इसलिए वुमेन एम्पावरमेंट को ध्यान में रखते हुए स्कीम्स निकाली गई थी। अब यहाँ पे बात करते हैं इस पर्टिकुलर स्कीम के ऊपर कि ये Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana है क्या। तो देखो यहाँ पे मैं आपको बात करूंगा अगर हम बात करें वेलफेयर जो प्रेग्नेंट और लैक्टेटिंग मदर्स हैं उनकी, तो ये एक रिमार्केबल एफर्ट बनाया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, जिन्होंने लॉन्च करी है स्कीम को 2027 जनवरी में। अब पहला एमसीक्यू यहाँ पे यही बन सकता है कि ये स्कीम लॉन्च कब करी गई थी। तो देखो ये स्कीम 2027 में लॉन्च करी गई थी। अब वापस से देखो, जब मदर्स होती हैं उनका रोल क्या है वो कोई भी टीचर डिफाइन नहीं कर सकता। वो हर एक इंसान को पता है कि मदर्स क्या करती हैं, किस तरीके से काम करती हैं। एक बच्चे को अपने अंदर 9 महीने से रख के उसको बड़े करने तक जो मदर्स का रोल रहता है एक इंसान की लाइफ में, वो कोई दूसरा इंसान नहीं निभा सकता। तो यहाँ पे जो ये रोल है Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana का, वो कहीं ना कहीं इन्हीं के जो एफर्ट्स हैं या जो वेलफेयर है प्रेग्नेंट और लैक्टेटिंग मदर्स का, उनके लिए लॉन्च करी गई। क्योंकि देखो जब कभी भी एक वुमेन प्रेग्नेंट होती है तो उस टाइम पे उसकी हेल्थ, उसके जो अंदर चाइल्ड है उसकी हेल्थ, ये बहुत मैटर करती है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए मेन ऑब्जेक्टिव स्कीम का यही है कि उन्हें जो है एक बेनिफिट प्रोग्राम जो है यहाँ पे जो लॉन्च करा गया है कि फाइनेंशियल सपोर्ट उन्हें मिले। फाइनेंशियल सपोर्ट के साथ साथ जो एसेंशियल सर्विसेज चाहिए होती हैं उन्हें ड्यूरिंग अगर हम बात करें एक हेल्दी और सिक्योर एनवायरनमेंट के लिए, जो कि एक मदर और साथ ही साथ अगर हम बात करें चाइल्ड के लिए जो एक प्रेगनेंसी का पीरियड रहता है उस दौरान यहाँ पे इसको ध्यान रखा गया है। और बहुत सारी विमेन जो है इसमें एनरोल कर चुकी हैं। अब देखो, अब यहाँ पे बात आता है कि सर अगर एनरोल कर चुकी हैं तो डेटा क्या है। देखो डेटा जो है इसका वेरी करता है। तो एग्जाम से ठीक पहले जब आपका होगा, मैं एक एमसीक्यू सेशन लाऊंगा जिसमें मैं ना डेटा बेस्ड MCQs लेके आऊंगा, जिसमें आपको सिर्फ वो डेटा उसी टाइम का याद रखना है। जैसे अभी की अगर हम बात करें तो डेटा वेरी करते रहता है, हर एक time to time data update होता है। दो हज़ार ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर का भी जो डेटा है वो आना बाकी है, तो उसको हम लोग उस टाइम पे डिस्कस करेंगे। मैं आपको बाईस तेईस का भी बता दूंगा और तेईस चौबीस का भी बता दूंगा कि कितना फंड एलोकेट होता है, किस तरीके से काम होता है। फिलहाल बजट इस वाले में इसको लेकर मेंशन नहीं है, लेकिन अगर मैं पुराने बजट की बात करूं तो हर एक स्कीम को रन करने के लिए कुछ ना कुछ बजट जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा निकाला जाता है। अब कितना बजट इस स्कीम के लिए था, अगर मैं बात करूं दो हज़ार बाईस तेईस की, ठीक है, तेईस चौबीस का अभी जो है यहाँ पे अगर अभी एग्जैक्ट मैं आपको बताऊंगा तो अभी याद रखना 2048 जो था वो Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana का जो था 2048 करोड़ जो था वो था एलोकेशन यहाँ पे, और अप्रूव कितना हुआ था वो था 2074। तो बस आप लोग फिलहाल इतना याद रखना, 2048 पिछले फाइनेंशियल ईयर का था, अभी लेटेस्ट मैं आपको अपडेट कर दूंगा MCQs की फॉर्म में।
अब ये स्कीम जो है क्या 2017 में ही शुरू हुई थी? पहला सवाल तो देखो ऐसा नहीं है, ये स्कीम पहले से चलती आ रही है। पहले इसका स्कीम का नाम था इंदिरा गांधी मातृत्व सहयोग योजना। तो इसको याद रखना, इंदिरा गांधी मातृत्व सहयोग योजना स्कीम को कहा जाता था। ये भी स्कीम जो काम करती थी ऑलमोस्ट सेम तरीके से काम किया जाता था। इसका भी ministry of women and child development ही इसका ध्यान रखती थी। और ये जो Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana है ये क्या करता है, मैंने आपको बताया कि प्रेग्नेंट और लैक्टेटिंग वुमेन जो है इंडिया की, उसका तो ध्यान रखता ही है रखता है। किस तरीके से रखता है, यहाँ पे उन्हें फाइनेंशियल असिस्टेंस जो है वो प्रोवाइड की जाती है। अब यहाँ पे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो होगा वो यहीं से बनता है कि ये स्कीम करती क्या है। मैंने आपको बताया स्कीम का ऑब्जेक्टिव क्या है कि जो मदर्स हैं, जिसमें आपकी या तो प्रेग्नेंट वुमेन आ जाएंगी या जो मदर बनना बनने वाली हैं, या फिर जो आपकी लैक्टेटिंग आ जाती है या जो मदर बन चुकी हैं, इनमें इनको फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाएगी। अब फाइनेंशियल असिस्टेंस किस हिसाब से देगी, देखो बहुत सारी जगहों पे जो डेटा है ये पुराना है, आपको गलत पढ़ाया जाएगा और कई जगहों पे गलत पढ़ा दिया गया भी होगा अभी तक। तो ये जो है ये वापस से स्कीम जो है 2022 में इसको मॉडिफाई किया गया है या फिर इसको 2.0 की फॉर्म में लॉन्च किया गया है। हम लोगों को दोनों चीजों को पढ़ना है। फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाती है, कितनी दी जाती है मैं आपको अभी बताऊंगा, क्यों दी जाती है, ताकि जो उनकी हेल्थ केयर सर्विसेज हैं उस पर कोई भी जो है इशू ना आए, या फिर कल को कोई लैक ऑफ फाइनेंशियल असिस्टेंस की वजह से मान लीजिए अपने चेकअप नहीं करवा सकता या फिर जो न्यूट्रिशन चाहिए वो नहीं ले सकता। और यहाँ पे मेन जो सबसे बड़ा रीजन है वो ये है कि मैटरनल और चाइल्ड हेल्थ आउटकम जो है उसको जो है इम्प्रूव किया जाए, यानी कि कोई भी ऐसी मिसहैपनिंग ना हो किसी के साथ भी जो इसके पास फाइनेंशियल हेल्प ना हो। देखो इतना ज्यादा अमाउंट यहाँ पे नहीं दिया जाता, अलग अलग पर्पसेज हैं, बट कई लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये जो एक कमिटमेंट दिखाई गई है गवर्नमेंट के द्वारा कि जो वेल बीइंग होगा वुमेन और चिल्ड्रन का, जो भी यहाँ पे आ, होने आ, जो है एक हेल्दियर और एम्पावर्ड सोसाइटी के लिए बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा। तो यहाँ तक क्लियर है कि Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana क्या है, पुराना नाम क्या था, 2017 जनवरी में इसको लॉन्च करा गया था। और अब बात करेंगे हम लोग कि इस स्कीम में क्या चीजें हैं। देखो Pradhan Mantri Matru Matru Vandana Yojana 1 जनवरी 2017 से तो लॉन्च कर दी गई थी, लेकिन किस प्रोविजन के अंडर इसको किया गया था, और ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट करके ही रखिएगा, आप लोगों के लिए डायरेक्ट पेपर में जो है ये आएगा। ये है section 4 of the national food security act N S F N F S A 2013। इस स्कीम को इंप्लीमेंट करा जाता है इस सेक्शन के अंडर। जैसे मैंने आपको पहले पालना स्कीम बताई थी सेक्शन 11 मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट के बारे में, वैसे ही section 4 of the national food security act NFSA 2013 के तहत ये स्कीम जो है इंप्लीमेंट की जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है, इसको नोट करके रखना, डायरेक्ट MCQs बन सकते हैं यहाँ से एग्जाम के लिए। Which provides for financial support for pregnant and lactating mother to improve the health and nutrition for mother and child as well compensation for wage loss. अब देखो होता क्या है, अब कोई विमेन अगर प्रेग्नेंट होती है तो वो ज़रूरी नहीं है कि वो अब बहुत सारी जगहों पे नहीं जा सकती। छः महीने के से लेके हम लोगों ने देखा था छः साल के लिए पालना स्कीम को टारगेट करके रखा है कि जब बच्चा छः महीने से छः साल का होगा उसके बाद मदर्स जो है वो जा सकती हैं। छः महीने क्यों? क्योंकि छः महीने तक मैटरनिटी लीव भी मिलती है बहुत सारी जगहों पे, क्योंकि ये कहा जाता है कि जब भी कोई बच्चा पैदा होता है उसके स्टार्टिंग के छः महीने जो उसका ध्यान मदर रख सकती है वो कोई नहीं रख सकता। ये बेसिक फैक्ट है, ये कहीं लिखा भी ना हो तब भी हर एक इंसान को पता है। अब यहाँ पे इसके लिए तो पालना स्कीम है। अब मान लीजिए जो पूरा प्रोसेस रहेगा नौ महीने का, उस टाइम पे क्या, उस टाइम पे अगर मान लीजिए कि एक टाइम के बाद अगर वुमेन नहीं जा सकती काम पे, तो उस टाइम पे जो उसका वेज लॉस होगा, उसकी कंपेंसेशन के तहत जो न्यूट्रिशन चाहिए, उन सबको ध्यान में रखते हुए ये स्कीम लॉन्च करी गई है। टोटल अमाउंट कितना मिलता है इसमें, अब हम लोग एक बार उस पर भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोग समझेंगे ऑब्जेक्टिव्स को लेके। तो जो ऑब्जेक्टिव है Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana का, वो ये है कि कैश इंसेंटिव मिलेगा, और किसके लिए, जो एक कंपेंसेशन मान सकते हो आप लोग वेज लॉस का, कि ताकि जो विमेन है वो एडुकेट रेस्ट ले सकें before and after delivery of the first child and to promote health seeking behaviour amongst the pregnant women and lactating women, जिसे PW and LMB कहा जाता है शॉर्ट फॉर्म में। अब कितना अमाउंट दिया जाएगा, सबसे बड़ा सवाल आप लोगों के दिमाग में भी होगा कि सर आप ठीक है स्टार्टिंग से कह रहे हो कि फाइनेंशियल हेल्प दी जाएगी, कितने अमाउंट की। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट एमसीक्यू बनता है, टोटल जो अमाउंट है वो है पांच हजार रुपए। अब ये जो पांच हजार रुपए दिए जाएंगे ये बेनिफिशियरी के बैंक या पोस्ट ऑफिस अकाउंट में जो कोई भी लिंक होगा उसके आधार के साथ किस मोड में जाएंगे, डीबीटी मोड में। डीबीटी मोड आपको अब तक याद हो चुका होगा, हो सकता है कि पेपर में डायरेक्ट डीबीटी की ही फुल फॉर्म पूछ ली जाए। तो ये होता है आपका डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर, मतलब कि किसी के पास आपको अमाउंट को लेने नहीं जाना है, ये डायरेक्ट आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। अब सबसे बड़ा सवाल क्या आता है कि पांच हजार रुपए मिलेंगे सर, क्या एक ही, अब मान लीजिए होता क्या है, सबसे बड़ा सवाल कि क्या विमेन अगर जाती है आ, कि हाँ मैं प्रेग्नेंट है या फिर लैक्टेटिंग मदर्स हैं, तो क्या उसी टाइम सीधा डीबीटी मोड के थ्रू उनके अकाउंट में, बैंक अकाउंट में पांच हजार रुपये क्रेडिट हो जाएगा? क्या इस तरीके से प्रोसेस काम करता है? तो ऐसा नहीं होता। अब इसको आपको पूरा जानना पड़ेगा। अब यहाँ पे मैं आपको जो दो पॉइंट बताऊंगा उसको याद रखना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि इस स्कीम को रिवैम्प करा गया है, यानी कि इसमें कुछ चेंजेस लाए गए हैं।
एलिजिबल बेनिफिशियरीज जो होंगे उनको जो है कैश इंसेंटिव मिल जाएगा as per the norms towards maternity benefit under Janani Suraksha Yojana. अभी हम लोगों ने जननी सुरक्षा योजना पढ़ना है, फिलहाल जहां जहां नाम आता है इसको याद रखना, बाद में सब चीजें आपकी रिलेट कर देगी। After delivery so that an average woman will get 6000। All pregnant and lactating mothers who are eligible for, uh, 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 who were eligible as beneficiary under the program as on 1st January are being enrolled. अब देखो, अब पहला सवाल तो ये था कि अमाउंट कितना मिलेगा। अमाउंट मिलेगा 5000। पहले क्या होता था, पहले ये जो 5000 है इसको 3 इंस्टॉलमेंट में दिया जाता था, ठीक है। अब यहां पे ये नोट कर लेना, पहले ना ये स्कीम जो थी इनमें 3 इंस्टॉलमेंट्स होती थी, आपको 3 इंस्टॉलमेंट के थ्रू मिलता था। पहले 2000 मिलेगा, फिर आपको 2000 मिलेगा, फिर 1000 मिलेगा, इस तरीके 1000 मिलेगा, 2000, 2000, इस तरीके से मिलता था। बट इसको वापस से रिवैम्प किया, किस तरीके से किया मैं आपको बताऊंगा। अब जो स्कीम का मेन एम है वो कवर करेगी वुमेन जो कि सोशली, इकोनॉमिकली और जो डिसएडवांटेज है, मार्जिनलाइज्ड सेक्शंस है सोसाइटी की, उन्हें। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब इस स्कीम ने क्या किया है, सबसे पहला पॉइंट क्या आ गया था, जितनी भी वुमेन्स हैं जो कि, अ, सोशली इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज हैं, मार्जिनलाइज्ड हैं, सेक्शंस में से बिलोंग करती है सोसाइटी की, उनको मेन एम करने की कोशिश की गई है। और नई गाइडलाइन जो आई थी मिशन शक्ति की, वो कब से एप्लीकेबल है, वो है 1 अप्रैल 2022। अब आपसे पहला क्वेश्चन बनता है यहाँ पे कि Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana कब लॉन्च हुई, तो तब आपका आंसर होगा 1 जनवरी 2017 में। क्लियर है? बट वहीं अगर क्वेश्चन बनता है कि जो मिशन शक्ति के द्वारा जो नई गाइडलाइंस लॉन्च करी गई थी और P M V V, P M M Y V Y 2.0 कब लॉन्च करी, तो वो हुई थी 1 अप्रैल 2022 में। क्लियर है यहाँ पे। अब जो पॉजिटिव बिहेवियरल चेंज रहता है towards girl child by providing additional cash incentive for second child. पहले क्या था, पहले स्कीम में था कि जो पहला लिविंग, अ, चाइल्ड होगा, जो पहला बच्चा होगा, उसके लिए 5000 रुपए मिलेंगे, ठीक है, 3 इंस्टॉलमेंट में होता था। तो अब यहाँ पे क्या था, अब जैसे कि मैंने आपको बताया अलग-अलग स्कीम्स अलग-अलग जगहों पे चलती हैं, जैसे सेक्स रेशियो इंप्रूव करने के लिए। अब सेक्स रेशियो जम्मू कश्मीर की ही सिर्फ खराब नहीं है, अ, जो वुमेन्स हैं वो कम नहीं है, फीमेल कम नहीं है, अब ओवरऑल इंडिया की भी इंप्रूव करने के लिए की गई है। अब वो कैसे इंप्रूव होगी, जब बेटियां पैदा होंगी। तो यहाँ पे इसको ध्यान में रखते हुए क्या किया गया था, पॉजिटिव, पॉजिटिव बिहेवियरल चेंज जो है गर्ल चाइल्ड के लिए ये किया गया था और एडिशनल कैश इंसेंटिव दिया गया है अगर आपके सेकंड चाइल्ड जो है वो गर्ल होती है तो आप इसमें आप लोगों को जो है बेनिफिट होगा छह हजार रुपए का और ये वन इंस्टॉलमेंट होगी पोस्ट बर्थ। अब क्या था, मैंने आपको बताया कि होगा क्या, विमेन जाएंगी डीबीटी मोड में, अगर एलिजिबल है तो पांच हजार रुपए मिल जाएंगे आपको आपके अकाउंट में। पहले तीन इंस्टॉलमेंट होती थी, अब नई स्कीम के तहत कितनी होगी, दो इंस्टॉलमेंट, वो पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन ये क्या था, पहले तीन इंस्टॉलमेंट क्या थे, फर्स्ट लिविंग चाइल्ड के लिए, जो पहला बच्चा होता था। तो गवर्नमेंट ने देखा कि स्कीम लॉन्च करी है 2017 में, बहुत अच्छे से रन कर रही है, बहुत जगहों पे बहुत सारी बेनिफिशरीज हैं और विमेन जो है अवेयर हो रही हैं। अब देखो विमेन अगर, अब मैं आपको बताता हूं होता क्या था 2017 में जब ये स्कीम को करा तीन इंस्टॉलमेंट की फॉर्म में, इससे पहले बहुत पहले से स्कीम चल रही है। अब 2017 में जब ये दोबारा नाम चेंज करके स्कीम को अच्छे से एडवर्टाइज करा गया, तब क्या होता था, विमेन जाती थी। अब पहली चीज क्या आती थी, आप लोग अपने आप को रजिस्टर करवाओगे तो आपको एक हजार मिल जाएगा। उसके बाद आप लोग प्रीनेटल चेकअप्स के लिए जाओगे, आपको दो हजार मिल जाएगा। अब होता क्या था, जब विमेन्स जाएंगी अपने आप को रजिस्टर, अब ये फार फ्लंग एरियाज में मान लीजिए आप लोग जाते हो, आप लोग अपने आप को रजिस्टर करवाते हो, उस टाइम पे आपको पूरा गाइड किया जाता है कि किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, एक प्रॉपर जो अवेयरनेस है, ताकि कल को कोई भी इस तरीके की मिसहैपनिंग किसी बच्चे या फीमेल के साथ जो मदर है उनके साथ ना हो, तो अवेयरनेस को ध्यान में रख के की जाती है। दूसरा पॉइंट क्या आता था, जब दो हजार रुपये आपको पता मिलेंगे, आप लोग अपने चेकअप्स के ऊपर वो जो है जाओगे करवाओगे तो आपके दो हजार मिलेंगे। तो कोई भी अगर प्रॉब्लम है या कोई कॉम्प्लिकेशन है आपको पहले क्लियर हो जाता है, जो कि वापस से इनके लिए एक अच्छी चीज़ है। उसके बाद आपको क्या चीज़ें खानी है, किन का नहीं खाना है, उसका ध्यान रखते हुए आप लोग उसको भी न्यूट्रिशन को भी ध्यान में रखते चीज़ें कर सकते हो। जो तीसरा पॉइंट आता है दो हज़ार आपको चाइल्ड बर्थ के बाद मिलता है, तो उसके बाद जो आपको वही बच्चों की ज़रूरतें पूरी करने के लिए तो ये स्कीम लॉन्च करेगी। अब गवर्नमेंट ने यहाँ पे देखा कि ठीक है यार, स्कीम बहुत अच्छे से रन कर रही है स्टार्टिंग फेज में, इसमें कुछ चेंजेस की जरूरत है। पहली चीज क्या कर दी गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट ने कहा कि तीन इंस्टॉलमेंट अब इसमें नहीं होंगी, अब हम लोग दो इंस्टॉलमेंट देंगे। और अवेयरनेस जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो अब हो रहा है। तो अब हम लोग क्या करेंगे कि इसके साथ ही हम लोग जो हमारी गर्ल चाइल्ड है उनको भी साथ में ऐड कर देते हैं कि अगर दूसरा बच्चा गर्ल चाइल्ड होता है, मान लो किसी के घर पे दूसरा बच्चा बेटी होती है, तो उसको सीधा छह हजार रुपए मिल जाएंगे और वो भी एक इंस्टॉलमेंट में पोस्ट बर्थ। अब ये क्या था, जैसे मैंने आपको बताया सेक्स रेशियो को इंप्रूव करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। जो बच्चियों को पैदा होते ही मार देते हैं उसको किसी हद तक कम करेगा। और, और किसी भी केस में मान लीजिए अगर कल को मिसकैरेज हो जाता है या स्टिल बर्थ हो जाता होता है, कोई बच्चा पैदा होते ही अगर मान लीजिए कुछ उसे हो जाता है या वो नहीं जी पाता है, तो उस केस में क्या होगा, जो बेनिफिशरी होगा उसको ट्रीट किया जाएगा एज अ फ्रेश बेनिफिशरी। और जो कभी भी अगर कल को नियर फ्यूचर वापस से अगर कोई प्रेगनेंसी होती है तो उसको वहां पे इसमें एक फ्रेश बेनिफिशरी की तरह ट्रीट किया जाएगा।
तो यहाँ तक आई होप आपको ये मेन ऑब्जेक्टिव क्लियर हो चुके होंगे Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana के। अब हम इसको थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ेंगे। पहले मैं आपको बताऊंगा जो मैं अभी तक आपको पढ़ा रहा था कि जो P M M V Y one point O था कि पहले किस तरीके से काम करती थी स्कीम। पहले पहली इंस्टॉलमेंट मिलती थी, अगर आप जाएंगे, आप लोग सिर्फ रजिस्ट्रेशन करवाएंगे ऑफ प्रेगनेंसी तो आपको एक हजार रुपये आपको मिल जाएंगे। सेकेंड इंस्टॉलमेंट में क्या होता था, जब आप लोग अपना आ, एक एंटीनेटल चेकअप करवाते थे, यानी कि आप लोग छह महीने की प्रेगनेंसी के बाद इसको क्लेम कर सकते थे, तो आपको दो हजार मिलेंगे। और गर्ल चाइल्ड बर्थ, जब मान लीजिए बच्चा हो गया और वो एक पहला साइकिल उसके हर एक जो है चीज़ों का हो गया, तो वहां पे आपको दो हजार रुपये मिलेंगे। तो ये टोटल आपको पांच हजार मिलते थे तीन इंस्टॉलमेंट में। एंड एलिजिबल बेनिफिशियरी जो होती थी यहाँ पे वो कैश इंसेंटिव ले सकती थी मैटरनिटी बेनिफिट अंडर जननी सुरक्षा योजना के, तो यहाँ पे एक हजार और मिलता था बाद में उनका ध्यान रखने के लिए, तो टोटल पांच से छह हजार रुपए तक ही चलते थे। ये था P M M V Y one point O. लेकिन अब जैसे कि मैंने आपको बताया एक अप्रैल 2022 में बहुत सारे चेंजेस आए। स्कीम बहुत अच्छा कर रही थी, तो इस स्कीम में कुछ चीजें और ऐड करी गई गवर्नमेंट के द्वारा, जिसमें सबसे पहली चीज अगर मैं बात को आपको यहाँ पे बताऊं तो जो मेन यहाँ पे चीज थी वो क्या था कि कैश बेनिफिट तो मिलेंगे जो प्रेग्नेंट वुमेन है, है या जो लैक्टेटिंग मदर्स हैं for the first child and girl second child. पहले में क्या था, पहले सिर्फ फर्स्ट चाइल्ड था, लेकिन इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद यहाँ पे सेकंड चाइल्ड को ऐड कर दिया गया। लेकिन अगर गर्ल चाइल्ड होगी तो अब गवर्नमेंट ने यहाँ पे क्या देखा कि पहली बच्चे के लिए बहुत सारी लोग जो हैं वो अपने आप को इनरोल करवा रहे हैं। ऑटोमेटिकली जो एक मेन अवेयरनेस, देखो कोई भी अगर स्कीम लॉन्च की जाती है उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या रहता है। आप लोगों ने अभी तक मेरे साथ चार स्कीम्स को पढ़ा है। लाडली बेटी में आप लोगों ने देखा क्या था, लाडली बेटी में ये था कि भाई पैसे मिलेंगे बारह, आपको अप्रोक्सीमेट साढ़े छह लाख मिल जाएंगे, लेकिन क्यों आप लोगों को अपने आप को इनरोल करवाना है, अपनी बेटी के नाम पे आना है। कल को अगर कुछ भी होगा तो वो सारा पैसा इंटरेस्ट के साथ जे एंड के एडमिनिस्ट्रेशन के पास वापस चले जाएगा। एक हजार रुपए की इंस्टॉलमेंट जाएगी और चौदह साल एक और सात साल एक, यानी कि इक्कीस साल तक। अब अगर देखो होता क्या है, अगर कोई बच्चा काबिल होगा तो इक्कीस साल तक उसको ना ये पैसे की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। वो खुद ही अगर इस टाइम तक अपने आप को अच्छे से उस पर काम हुआ, उसकी एजुकेशन प्रॉपर हुई, तो वो बहुत ज्यादा इससे कमा सकता है। मेन ऑब्जेक्टिव क्या रहता है, वो ये रहता है कि अवेयरनेस फैलाओ। अवेयरनेस क्या होगा, स्कीम्स की अवेयरनेस जाएगी ना तो लोग उसमें एनरोल करेंगे। वैसे ही हम लोगों ने स्टेट मैरिज असिस्टेंट स्कीम में पढ़ा था, क्या पढ़ा था, पचास हजार मिलेंगे। स्कीम बहुत अच्छा कर रही थी तो उन्होंने क्लॉज क्या ऐड कर दिया कि भैया एट्थ पास होना अब जरूरी है।
एट्थ पास से क्या हुआ, एट्थ पास से देखो क्या हुआ, स्कीम अच्छा कर रही थी, अवेयरनेस सब लोगों में होगी, ठीक है यार जब बेटी बड़ी हो जाएगी उसके लिए हम लोग इनरोल करवा लेंगे, अठारह साल की जब हो जाएगी शादी के लिए पचास हजार गवर्नमेंट दे देगी। गवर्नमेंट ने देखा अवेयरनेस हो चुकी है, गवर्नमेंट ने साथ में एक क्लॉज और ऐड कर दिया कि 2025 से आपको एट्थ पास होना जरूरी है। तो क्या हुआ, जिनके बच्चे अभी छोटे हैं यानी कि जो स्कूल ड्रॉप आउट्स हो जाते हैं उन लोगों तक ये चीज़ पहुंचा दी कि नहीं यार एट्थ तक तो मिनिमम पढ़ाना ही पढ़ाना है बच्चों को, फिर वहां पे ये स्कीम के बेनिफिट मिल जाएंगे। सेम पालना स्कीम में हम लोगों ने देखा। वैसे ही यहाँ पे क्या हुआ, जब ये स्कीम बहुत अच्छा करने लग पड़ी तो यहाँ पे क्लॉज ऐड कर दिया या फिर एक कंडीशन ऐड कर दी कि ठीक है पहले बच्चे में तो जैसा चल रहा है वैसा चलेगा, पांच हजार मिल रहे हैं, पांच हजार आपको देंगे, लेकिन अगर सेकंड चाइल्ड हुआ और वो बेटी हुई तो आपको हम लोग एक्स्ट्रा छह हजार रुपये दे देंगे। तो ये सबसे बड़ी चीज थी जिसको यहाँ पे लॉन्च करा गया। मेन फीचर जो एक अप्रैल 2022 के बाद चेंज करेंगे उसमें सबसे बड़ा फीचर यही था जिसको याद रखना है, पेपर में क्वेश्चन पूछेंगे। जो मैं सारी कहानी सुना रहा हूँ ये इसलिए सुना रहा हूँ कि आपको ये चीज याद रहे। और ये जो कैश ट्रांसफर होगा ये एक तरीके से जैसे मैंने आपको बताया पार्शियल वेज लॉस कंपनसेशन आप लोग मान सकते हैं, जो आपका प्रमोट करेगा हेल्थ सीकिंग बिहेवियर जो है अमंग प्रेग्नेंट और लैक्टेटिंग मदर्स के ऊपर। और देखो साथ में क्या होता है, अगर कोई मान लीजिए कोई फार फ्लंग एरिया से अगर कोई वुमेन आती है अपने आप को एनरोल करवाने, वहां पे बहुत सारे जो आशा वर्कर्स होंगी या जो आंगनवाड़ी में जो काम करते हैं उनका मेन काम होगा इनको अवेयर करना कि आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, क्या चीज़ें आपको खानी चाहिए, किनको किस तरीके से आपको अपना ध्यान रखना है, न्यूट्रिशनल वैल्यू क्या होगी, रेगुलर चेकअप्स क्यों ज़रूरी हैं। तो ये अवेयरनेस जब आपके ऊपर जाएगी तो जो आपके आ, कोई भी मिसहैपनिंग्स होती हैं, जो अगर मान लीजिए प्रेगनेंसी के दौरान चाइल्ड और मदर दोनों की जो हेल्थ है उसका ध्यान रखा जाएगा, क्योंकि इस टाइम पे सिर्फ मदर नहीं होगी। अब इसके साथ ही अगर हम बात करें P M V V M M V V M Y की, तो ये जो है ये किस कंपोनेंट में आता है, ये आता है Samarthya sub scheme of mission Shakti. बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट पेपर में मैं आपको बताता हूं, अगर मैं एग्जामिनर होऊंगा तो मैं आपको पांच से छह स्कीम्स के नाम दे दूंगा और उसके बाद पूछूंगा कि इसमें से कौन select those who fall under mission who fall under sub scheme Samarthya. Palna Samarthya के अंडर आती है और पीएमएमवीवाई भी आपकी समर्थ्य सब स्कीम के अंडर ही आती है मिशन शक्ति के। मिशन शक्ति मैं आपको अलग से पूरा डिटेल में पढ़ाऊंगा, सिलेबस में मेंशन हो या नहीं हो, पर इस पे क्वेश्चन बनेंगे। अब पीएमएमवीवाई 1.0 2017 में लॉन्च हुआ, अब मिशन शक्ति के तहत जो है रिवाइज्ड ये आया आपका 2022 1 अप्रैल को। पेपर में जो मैं हाईलाइट कर रहा हूं ये MCQs बनेंगे।
अब इसके लिए जो मेन चेंजेस थे वो क्या थे, पहले लिविंग चाइल्ड के लिए यानी कि जो बच्चा हो गया उसके लिए पांच हजार रुपये मिलेंगे, ठीक है, ये रुपी है, आ, दो इंस्टॉलमेंट में दिए जाएंगे, ठीक है। एक सेकेंड रुकना, यहाँ पे ये रुपीस है, इसको थोड़ा सा आप टाइपिंग एरर को क्लियर कर देना अपने नोट्स में। पहला तीन हजार की इंस्टॉलमेंट और दो हजार की इंस्टॉलमेंट। अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा था, पहले क्या होता था, पहले तीन इंस्टॉलमेंट दी जाती थी, अब इसको चेंज कर दिया, ठीक है। और जो आपको एंटाइटल मिलती है जननी सुरक्षा स्कीम के तहत वो सब वैसे ही चलेगा। इसके अलावा एडिशनल छह हजार रुपये जो है वो दिए जाएंगे सेकेंड चाइल्ड सेकेंड चाइल्ड के लिए, और वो सेकेंड चाइल्ड जो है गर्ल चाइल्ड होगी तो आपको एक इंस्टॉलमेंट में ही सारे के सारे पैसा मिल जाएगा, ठीक है। और ये जो इंट्रोड्यूस करे गए थे ताकि जो एक पॉजिटिव बिहेवियरल चेंज होगा गर्ल चाइल्ड के लिए, उसको ध्यान में रख के करा गया था, और जो इम्प्रूवमेंट होगी चाइल्ड सेक्स रेशो में उसको ध्यान में रख के ये चीज़ करी गई थी। और अगर मान लीजिए कि इस केस में मिसकैरेज या स्टिल बर्थ होता है तो वहां पे उसको फ्रेश बेनिफिशियरी के तहत ही ट्रीट किया जाएगा एनी फ्यूचर प्रेगनेंसी के दौरान। तो ये तो थे मेन फीचर्स। अब बात करेंगे थोड़े से और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर। अब देखो यहाँ पे जो चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस करी, आई होप अभी तक आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। अब यहाँ पे क्या वो एक और चीज़ थी, फ्री ऑफ चार्ज मील जो है वो दिया जाएगा प्रेगनेंसी के दौरान, और छह महीने तक जब आपका बच्चा पैदा हो जाता है तब तक लोकल आंगनवाड़ीज में। और ये जो है ये क्यों किया गया था, ताकि जो न्यूट्रिशनल स्टैंडर्ड्स हैं या जो मैटरनिटी बेनिफिट है उनको जो है चीजें मिल, यहाँ पे जो है ध्यान में रखते हुए वो चीज करी गई थी। अब देखो होता क्या है, पांच हजार या छह हजार रुपए में आप लोग आठ से नौ महीने तक नहीं कर सकते, चाइल्ड बर्थ के बाद छह महीने आप लोग नहीं कर सकते। तो न्यूट्रिशनल वैल्यू जो आप लोग मेरे को बार बार बोलते हुए सुन रहे हो कि न्यूट्रिशन का ध्यान रखते हुए, तो इसमें गवर्नमेंट ने क्या किया है, इसमें जो रीवैम्प करी है स्कीम, पहले नहीं था, अभी ये 2022 के बाद क्या है कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो खाना मिलेगा, किसमें, प्रेगनेंसी के दौरान और छह महीने तक चाइल्ड बर्थ के, जिसमें आपका लोकल आंगनवाड़ी जो होंगी ना उसमें आपको ये चीज़ दी जाएगी, और जो न्यूट्रिशनल स्टैंडर्ड्स रखे गए हैं उस हिसाब से। हम लोगों ने पहले पढ़ा था पालना स्कीम में भी कि किस तरीके से कन्वर्ट करवाने की कोशिश की जा रही है क्रेशेस में आंगनवाड़ी को, तो ये चीज़ का ध्यान रखा गया था। और मैटरनिटी बेनिफिट मिलेंगे पाँच हजार रुपये तक के दो इंस्टॉलमेंट में। ये जो बार बार रिपीट कर रहा हूँ याद रखना। अब सबसे बड़ा सवाल कि क्या सारी वुमेन इसके लिए एलिजिबल हैं, तो ऐसा नहीं है, सारी वुमेन्स इसके लिए एलिजिबल जो है वो नहीं है। तो कौन सी वुमेन इसके लिए एलिजिबल है, अब एक बार हम लोग उस पर भी बात करेंगे, ठीक है। अब एलिजिबल बेनिफिशियरी जो है उनको किस तरीके से काम होगा हम लोगों ने पढ़ लिया स्कीम। अब उससे भी पहले हम बात करेंगे इंप्लीमेंट कौन करेगा। देखो ये जो है ये कॉस्ट शेयरिंग मॉडल पे काम करती है।
वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट और सोशल वेलफेयर जो है वो 27 स्टेट और यूटी में काम करता है। हेल्थ डिपार्टमेंट जो है वो सात स्टेट या यूटीज में काम करता है। अब ये स्कीम जो है ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है यहाँ पे कि क्या ये स्कीम सब स्टेट्स में लागू है, स्टेट या यूटीज में, तो ऐसा है कि ये नहीं है। 27 जगहों पे women and child development plus social welfare department जो है वो इसको ऑपरेट करता है। सात स्टेट और डिपार्टमेंट में ये हेल्थ डिपार्टमेंट के द्वारा ऑपरेट करी जाती है और दो स्टेट ऐसी हैं जो ये इंप्लीमेंट नहीं करती है, वो है स्टेट ऑफ ओडिशा और स्टेट ऑफ तेलंगाना। अब ऐसा नहीं है कि स्टेट ऑफ ओडिशा और स्टेट ऑफ तेलंगाना जो है वो ये स्कीम का बेनिफिट अपनी स्टेट की वुमेन को नहीं देना चाहती, वो इसलिए नहीं करती क्योंकि उनकी स्टेट्स में ऑलरेडी उनकी खुद की स्कीम्स चल रही हैं। अब जैसे लाडली बेटी स्कीम हमारी अपनी स्टेट की है और कल को मान लीजिए गवर्नमेंट कोई ऐसी स्कीम लॉन्च करता है जो कहीं ना कहीं मिलते जुलते पैटर्न की होगी, तो वहां पे जे एंड के एडमिनिस्ट्रेशन की मर्जी होगी कि वो अपनी स्कीम को कंटिन्यू कर सकती है या फिर उनसे वो स्कीम लागू करनी ही करनी है। अब तो यूटी हो चुके हैं तो उनको लागू करनी पड़ेगी, लेकिन एज अ स्टेट यहाँ पे इन दोनों ने उसे एप्लीकेबल नहीं करा। अब बात करते हैं कि अभी जैसे आप लोगों ने सुना कि यूटी में ओडिशा और तेलंगाना नहीं करती, तो मैं आपको यहाँ पे ये भी बता दूं, तो आपको ये नाम भी याद रखने हैं। गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा इसलिए नहीं करती क्योंकि उनकी एक अपनी खुद की ममता स्कीम जो है 2011 से चलती आ रही है, जिसमें वो पैसे देते हैं, कैश ट्रांसफर करते हैं, ऑलमोस्ट सेम अमाउंट जो है वो यहाँ पे देती हैं। तो नाम याद रखना। और तेलंगाना की अगर बात करूं तो इनकी आरोग्य लक्ष्मी स्कीम जो है, एक सेकेंड रुकना, आरोग्य लक्ष्मी स्कीम जो है ये लॉन्च करी गई है। इसमें भी फुल मील दिया जाता है आंगनवाड़ी सेंटर में, आयरन और फॉलिक एसिड टेबलेट्स दी जाती हैं, स्पॉट फीडिंग होती है मील की। तो ये सब चीज़ें जो हैं, ये दोनों स्कीम्स इनके ऑलरेडी चल रही है, इस वजह से ये Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana स्कीम को अपनी स्टेट में इन्होंने नहीं लॉन्च किया है। अब बात करते हैं वुमेन चाइल्ड डेवलपमेंट और सोशल वेलफेयर स्टेट या यूटीज किसमें किस स्टेट में करती हैं, तो ये हैं वो 27। अब यहाँ पे क्या क्वेश्चन बन सकता है, अगर मान लो एग्जामिनर चाहे क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट करने का, तो वो क्या कर सकता है, आपको मैच द फॉलोइंग दे सकता है, या फिर आपको बोल देगा कि बताओ इनमें से कौन कौन सी ऐसी हैं जो Social Welfare Department ऑपरेट करते हैं। आपको क्या करना है, आपको वो याद रखनी है स्टेट जो हेल्थ और स्टेट याद रखती हैं, जिसमें क्या है आंध्र प्रदेश, दादरा नगर हवेली, दमन दीव, गुजरात, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल। तो याद रखने का तरीका मैं आपको बता देता हूं, यूपी, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, गुजरात। मैप के अकॉर्डिंग करोगे तो आपको सब चीजें याद रहेगी। फिर बीच में आप लोग अलग से लिख लेना, दादरा नगर अकेली ये है दमन एंड दीव के साथ जो नहीं करती, और यहाँ पे आ गया आंध्र प्रदेश। ठीक है, अब याद करने का तरीका क्या है, आप इसको बना सकते हो कुछ भी। हेल्थ स्टेट जो है वो हेल्थ डिपार्टमेंट जो है वो इसको ऑपरेट करती है। किस तरीके से काम करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। देखो याद रखना, ममता बनर्जी, योगी आदित्यनाथ, आपका आंध्र प्रदेश को आप कर सकते हो। यहाँ पे आपका शिवसेना, किसी भी तरीके से आप इसको याद कर सकते हो, कुछ भी ये अपने आप में इसको बना सकते हो। ये सात को आपको याद रखना है जहां पे हेल्थ एंड स्टेट करती है, बाकी सारी ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगी। और दो याद रखनी है, ओडिशा और तेलंगाना, जिसको क्या है कोई ये इसको अप्लाई नहीं करते क्योंकि इनकी खुद की चलती है। अब किस तरीके से होता है, यहाँ पे कॉस्ट शेयरिंग बेसिस पे होता है, सिक्सटी टू फोर्टी रेशियो चलता है। आ, किसमें, जहां पे स्टेट और यूटीज के बीच में लेजिस्लेचर है, नाइन्टी और टेन चलता है आपकी नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में और हिमालयन स्टेट्स में, और हंड्रेड परसेंट जो फंडिंग होती है वो होती है यूटी विदाउट लेजिस्लेटर में, जो गवर्नमेंट किस तरीके से पैसा देती है। तो ये याद रखना, स्टेट यूटी जिसमें लेजिस्लेचर है वहां पे रेशियो चलता है सिक्सटी फोर्टी का, नाइन्टी टेन चलता है आपकी नॉर्थ ईस्टर्न और हिमालयन स्टेट्स में, और हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट करती है कहाँ पे, जहां पे यूटी विद लेजिस्लेचर है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर बहुत डेप्थ में क्वेश्चन पूछा गया तो आपको ये याद रखना है। इसके अलावा अब कौन इसके लिए एलिजिबल है, तो देखो एलिजिबल क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूं तो सिंपल अगर मैं आपको शॉर्ट फॉर्म में बताऊं, जो भी आपकी सेंटर या स्टेट गवर्नमेंट में आती है वो इसमें जो एक मान लीजिए जिनके पास रेगुलर एम्प्लॉयमेंट है वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है। कोई भी विमेन जो एस सी एस टी से बिलोंग करती है वो इसके लिए एलिजिबल है। कोई भी विमेन अगर वो पार्शियली फोर्टी परसेंट तक या फुल्ली डिसेबल्ड है या जिसे दिव्यांगजन भी कहते हैं वो एलिजिबल है, इसके लिए एलिजिबल है। जिनके पास बीपीएल राशन कार्ड है, या फिर अगर हम बात करें जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में एनरोल्ड हैं वो ऑटोमेटिकली इसके लिए जो है एलिजिबल हो जाती हैं। जिनके पास ई श्रम कार्ड है, या फिर जो वुमेन फार्मर्स हैं जो कि किसान सम्मान निधि में आते हैं वो मनरेगा जॉब कार्ड वाली वुमेन्स। इसके अलावा वो वुमेन जिनकी नेट इनकम आठ लाख से कम है, प्रेग्नेंट लैक्टेटिंग वुमेन्स जितनी भी आपकी आ जाती हैं, आशाज, ए डब्ल्यू एच या ए डब्ल्यू डब्ल्यू, या फिर वुमेन जिनके पास राशन कार्ड है N F S A act दो हज़ार तीन के तहत, क्योंकि ये वो है जो इसको ऑपरेट करती है, और कोई भी अदर कैटेगरी में भी prescribed by central government वो सब इसके लिए एलिजिबल आती है। तो आपको वो याद रखना है कि कौन एलिजिबल नहीं है। तो जितनी भी स्टेट या सेंटर में वुमेन रेगुलर एम्प्लॉयमेंट पे है वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है, बाकी सब इसके लिए आ जाती हैं। बेनिफिट की अगर बात करें तो बेनिफिट आप लोगों को मैंने पहले ही यहाँ पे बता दिया है, ये मैं आपको करेक्ट करके अपलोड कर दूंगा, इसको प्लीज अपने नोट्स में भी करेक्ट कर लेना। ये रुपी के साइन को हमारे सिस्टम ने थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया है।
जो टोटल बेनिफिट मिलता है, अवेलेबल होता है for a women for the first two living children provided the second girl child is, uh, is girl, तो ये कितना है 5000 दो इंस्टॉलमेंट में, सेकंड के लिए मिलता है 6000। ये हम लोगों ने पढ़ा है, डीबीटी मोड में मिलता है। uh, और इसी के साथ साथ आपको बता दूं आधार लुकअप जो है उस सर्विस जो है वो भी दी जाती है एनपीसीआई के तहत यहाँ पे। और अगर आपको मैं अब यहाँ पे टेबल दिखा दूं किस तरीके से काम करती है ये स्कीम, आ, तो पहली इंस्टॉलमेंट दी जाएगी अगर आप लोग रजिस्ट्रेशन कराते हैं अपनी प्रेगनेंसी के दौरान, एटलीस्ट वन एंटीनेटल चेकअप जो कि छः महीने के बाद होता है आपके लास्ट मेंस्ट्रुएशन पीरियड डेट के बाद, तो यहाँ पे 3000 आपको उसमें मिलेंगे और चाइल्ड बर्थ रजिस्टर के बाद आपको 2000 मिल जाएंगे। सेकंड जो स्कीम है, स्कीम कंडीशन है फॉर सेकंड चाइल्ड के लिए, अगर वो लड़की है तो तब आपको क्या होगा, आपको सिंगल इंस्टॉलमेंट में ही सीधा का सीधा 6000 रुपये आपके अकाउंट में आ जाएगा। तो ये स्कीम इस तरीके से काम करती है। और अगर कभी कोई मिसकैरेज या स्टिल बर्थ होता है तो ये जो है विमेन जो है फ्रेश बेनिफिशरी की तरह इसमें ट्रीट की जाएगी फ्यूचर प्रेगनेंसी के दौरान। और एलिजिबल बेनिफिशरी जो है वो अप्लाई कर सकती हैं यहाँ पे within 270 days from the child birth. Clear है यहाँ पे। और अगर, अगर बात की जाए ट्विंस होते हैं, ट्रिपलेट्स होते हैं, तो यहाँ पे सेकंड प्रेगनेंसी के विद वन मोर और द चिल्ड्रन बीइंग गर्ल, वो उसे फिर भी जो है आ, पैसे जो है इंसेंटिव जो है वो मिलेंगे। मान लीजिए ट्विंस होते हैं, ट्रिपलेट्स होते हैं या फिर कुछ भी होता है उसकी सेकंड प्रेगनेंसी में, और उनमें एक बच्चा जो है गर्ल चाइल्ड है, उसको तब भी जो इंसेंटिव है सेकंड गर्ल चाइल्ड वाले वो सारे के सारे मिलेंगे। अब हम थोड़ा सा लास्ट में आते हैं। अब प्रधान, अब इस स्कीम को जो रिवैम्प करा गया है तो इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है, वो है PMMVY soft MIS का। अब ये क्या है, तो एक पोर्टल लॉन्च करा गया था। अब कोशिश क्या की जा रही है, अब कोशिश की जा रही है हर एक चीज को डिजिटलाइज करने की, ठीक है। अब डिजिटलाइज करने की कोशिश की जा रही है तो जिसमें NIC national informatics centre जो है वो इसमें हेल्प कर रहा है, वो एक टेक्नोलॉजिकली पार्टनर है यहाँ पे स्कीम का। और ये पूरा इस स्कीम को जो है गाइडलाइंस जो इसकी आई है इसको पूरा का पूरा इन्होंने कर दिया है। किस पोर्टल पे कर दिया है, तो इस पोर्टल का नाम भी आपको याद रखना है, PMMY soft portal जो है ये लॉन्च करा गया है। और इसके साथ ही जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि यहाँ पे जो सर्विसेज दी जाएंगी वो डायरेक्टली आंगनवाड़ी वर्कर्स या आशा वर्कर्स जो हैं वो पेपरलेस और एफिशिएंट मैनर में इस पोर्टल के थ्रू ही सब कर लेंगे कि किसको एनरोल करा है, और जिसके तहत सारा का सारा देखो एट द एंड गवर्नमेंट को चाहिए डेटा।
कौन एनरोल हुआ, क्या जो स्कीम लॉन्च करी उससे फायदा किसका हुआ। तो यहाँ पे ये जो डेटा होगा इवैल्यूएशन एनालिसिस मॉनिटर करने के लिए बहुत एक इफेक्टिव वे में काम करेगा। तो यहाँ पे इस स्कीम को लॉन्च करा गया है। इसकी एक पर्टिकुलर ऐप भी है जिसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हो प्ले स्टोर से। और अगर मैं अब कंपैरिजन पे आऊंगा इन दोनों स्कीम्स के, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं पहले क्या था, पहले आधार मैंडेटरी था सिर्फ थर्ड इंस्टॉलमेंट के दौरान। यहाँ पे MCQs बनेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लास्ट स्लाइड है, बहुत लंबा लेक्चर हो गया है बट मैं आपको यहाँ पे इसको शॉर्ट में कवर करवा दूंगा। जो अपडेटेड गाइडलाइंस आई थी उसमें क्या है कि आपको आधार चाहिए रजिस्ट्रेशन के दौरान और कंपलसरी आधार बेस्ड पेमेंट जो है वो इंट्रोड्यूस कर दी है। आधार आधार बेस्ड जो पेमेंट्स है वो अब यहाँ पे एलिजिबल करी है इस सेकेंड फेज में। Only one level of check at sanctioning officer. अब इसमें क्या था, पहले क्या था, आपका जो सैंक्शनिंग ऑफिसर है ना सिर्फ वही चेक करेगा कि आप एलिजिबल हैं या नहीं। बट अब यहाँ पे क्या कर दिया है, अब इसका जो लेवल चेक है वो बढ़ा दिया है। अब दो लेवल चेक होंगे फंक्शनरी के, वैलिडिटी क्या है और ऑथेंटिसिटी क्या है इंफॉर्मेशन को लेके। बेनिफिट पहले तीन इंस्टॉलमेंट में दिए जाते थे फर्स्ट लिविंग चाइल्ड के लिए, ये इसको चेंज कर दिया है, अब दो इंस्टॉलमेंट में ये दी जाती है फर्स्ट लिविंग चाइल्ड को लेके, और सिंगल इंस्टॉलमेंट जो है वो सेकंड चाइल्ड के लिए दी जाती है छह हजार रुपए की। पहले सेकंड चाइल्ड के लिए कोई भी ऐसा प्रोविजन नहीं था, लेकिन यहाँ पे अब वुमेन जो चाइल्ड सेक्स रेशियो है उसको इम्प्रूव करने के लिए सेकंड जो चाइल्ड है उसका जो है प्रोविजन इंट्रोड्यूस किया गया है। पहले क्या था, सेल्फ रजिस्ट्रेशन होती थी सिटीजन के द्वारा, जिसको दिल्ली यूपी में एज अ पायलट प्रोजेक्ट लगाया गया था और पूरा एक कंप्लीट ऑनलाइन सोल्यूशन नहीं था, आपको वापस से वही प्रोसेस को ऑफिस में जाके धक्के खा के अपने आप को एनरोल कराना था। लेकिन अब क्या हो गया है, एक मोबाइल ऐप और एक पोर्टल लॉन्च किया है। पोर्टल का नाम याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्रॉस कंट्री इसको लॉन्च किया गया है। पहले कोई मोबाइल ऐप नहीं थी, लेकिन अब मोबाइल ऐप जो है इंट्रोड्यूस कर दी गई है आशा वर्कर्स के लिए भी और आंगनवाड़ी वर्कर्स के लिए भी और इंडिविजुअल बेनिफिशरीज के लिए भी। अब आपको एक लॉगिन आईडी पासवर्ड मिलता है, आप आशा वर्कर हैं या आप आंगनवाड़ी वर्कर हैं या फिर आप नॉर्मल लॉगिन करना चाहते हैं, तो आप तीनों को अलग अलग जो है लॉगिन आईडी पासवर्ड बनता है। तो ये एक चेंज यहाँ पे देखने को मिला है और कोई पहला ऐसा प्रोविजन नहीं था re registration in case of miscarriage और स्टिल बर्थ। मतलब आप लोग एक बार एनरोल कर चुके हैं, कल को अगर कुछ मिसहैपनिंग होती है तो आप वापस एनरोल नहीं कर सकते, जिसको यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। तो ये तो था हमारा पूरा का पूरा आज का लेक्चर। जितनी भी चीजें आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछी जा सकती हैं, जितने डेप्थ में पूछी जा सकती हैं, उड़ीसा तेलंगाना क्यों नहीं है, उनकी कौन सी स्कीम्स हैं, पहले कितनी इंस्टॉलमेंट दी जाती थी, मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, किस तरीके से ये स्कीम काम करती है, ये सारा मैंने आपको आज कवर करवा दिया है। और I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर ये लेक्चर पसंद आया है इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप पूरा Complete Course लेना चाहते हैं तो आप हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, वहाँ पे आपको ये पूरा का पूरा कोर्स जो है वो मिल जाएगा, जिसको अभी हार्डली मैं आपको बता दूं, हम लोग पहले फाइनेंस के एग्जाम्स के साथ बिजी थे, अब फाइनेंस का एग्जाम खत्म हो चुका है, तो अब हम लोग इस एग्जाम को टॉप प्रायोरिटी पे कवर करवाएंगे। और आपको एंड में जिस तरीके से अगर हम बात करें VLW से हमारे रैंक वन हमारे ग्रुप से निकला था अनायत, Stock assistant से रैंक वन हमारे यहाँ से निकले हैं राशिद इम्तियाज़, वैसे ही उम्मीद करेंगे कि Supervisor से भी आप ही हमारे साथ जो है क्वालिफाई करके आगे बढ़ें। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत। Have a nice day, bye bye, take care, all the very best.